हाईलो फ्रेट्स, वेलकम तो मैं इश्रडी फिर ओफ फिजिकल एजुकेशन चैनल, दोस्तों, न्यू सेशन का ये सतरोंवा टाक्रिस सेट है, जैसे कि मदेपदेश वर्क टू, यूपी, टीजिटी, पीजिटी, यूपी, अल्टीग्रेट, बीपेशी, टीरिफो, एन सभी फिजिकल एजुकेशन चैनल के लिए प्रैक्टिस करा रही हूँ, थियूरी सेशन देखना है, तो आप चैनल के पेलिस्ट में जाहिए, सभी थियूरी चिप्टर वाइच बताया गया है, और जो भी छूटे हुए है, मैं उसको ज़रूर पूरा करूंगी, और डेली बी से प्रैक्टिस करा रही हूँ, और आप सब कर डिबांड है कि जो यूथ कंपर्टिसन है, उसका भी प्रैक्टिस करा ये, तो चलते हैं, आज की कोश्टिस के तरफ, कुश्चन है, उलमपिक खेलो में महिलाओं की प्रतियोगिता को स्विकार किया गया था, तो दोस्तों, महिलाओं ने सरप्रथम उलमपिक में भाग लिया था, 1925 उलमपिक में, Penathlet Stadium में सुरू हुआ था Question number two है Volleyball में Libro Khiladi का क्या नहीं कर सकता What can a Libro Player not do in Volleyball तो दोस्तों जो Libro Khiladi होता है वह नहीं ब्लाग कर सकता है ना सर्विस कर सकता है ना कप्तानी कर सकता है उपरुक सभी नहीं कर सकता वह किवल पीछे की पंक्ती का बिसेस रच्छात्मक खिलाडी होता है वह बाल को आक्रमर छित्र से इसमेस नहीं कर सकता उसकी युनिफॉर्म भी बाकी खिलाडीों से अलग होती है वह रोटीशन में भाग नहीं ले सकता वह कहीं से भी आक्रामत क्रिया नहीं कर सकता, चाहे वह कोर्ट में हूँ या फ्री जून में, या खिलाड़ी न सर्विस कर सकता है, न बलाक में भाग ले सकता है, तथा नहीं आगे के खिल छितर में इसमेश हे तू गेंद तयार कर सकता है. Q3. मानों के मुटापय का मुख्य कारण है तो दोस्तों मानों के मुटापय का मुख्य कारण होता है वसिय उत्तक्य प्रिधी यानि फैटी टीस्थी की ग्रोग्थ Q4. वैर्मिन्टिन कोर्ड की लंबाई चोड़ाई कितनी होती है तो बेहिंटर कोड की लंबाई चोड़ाई जो है 44 गुड़े 20 फिट होती है डबल्स के लिए एकल कोड 44 गुड़े 17 फिट होती है यानि चोड़ाई जो है 3 फिट कम होती है कोशन नमर फाइफ है किस यंत्र द्वारा सक्ति कमापन किया जाता है वीच इंस्टुमेंट इस यूज दे मेजर स्ट्रेंट तो दोस्तों किसी अंत्र द्वारा किया जाता है आप सभी ने सही अंसर दे दिया होगा डाइनमोमेटर इस पिस गोनियोमेटर फ्लैक्सिबीटी एन लचीलापन मापा गोनियोमेटर से मापा जाता है question number 6 है कठिनाई की डिग्री निम्न में से किस से समंधर रखती है तो दोस्तो डिग्री आफ डिफिकल्टी related to which of the following तो जो कठिनाई की डिग्री है वो driving यहाँ पर driving नहीं होगा दोस्तो diving होगा ठीक है यहाँ पर diving होगा driving नहीं होगा याद रखेगा diving तो कठिनाई की डिग्री जो है वो driving से समंधर थै diving याद रखेगा और यह परतिक गोता के माप को दसाता है यह बताता है कि इसे निस्पादित करना कितना मुश्किल है question number 7 है परतम बिस्टु का फुटबॉल कहा आई रित किया गया था where was the first world cup of football held तो दोस्तों आप सब को पता है कि परतम बिस्टु का फुटबॉल 13 जुलाई 1930 में उरुग्वे की राधानी मौन्ट वीडियो में हुआ था यहाँ पर आपका उरुग्वे आपका right answer हो जाएगा जिसे विस्टु की उरुग्वे की राधानी में हुआ था मौन्ट वीडियो में जिसे विस्टु की 13 तीवी ने भाग लिया था और अर्जेंटिना को हराकर उरुग्वे पत्थम विस्टु का फुटबॉल में बिजयता बना था और दोस्तों जो आपका स्वेवत राज अमेरिका मैक्सिको कनाडा में होगा कोशे नमबर आठ है अंतराल प्रसिछल वीधी का प्रतिपादन किस ने किया था हू इंटरोटाग दो इंटर्वल ट्रेनिंग मेथ़ड दोस्तो एबेबे विकिला ने अंतराल प्रसिछल यानि की इंटरोट्रेनिंग मेथ़ड की कोच डिले व गर्चल व् 판 ने 19-20 में किया था इंटरोट्रेनिंग मेथड में सहंसिल्ता व गतीषांसिल्ता यानि अंडयोय इस्पेट इंडुरेंस विक्सित करता है इसको इस बिधी को रेश्ट और केफोर्ड अराम प्रियास बिधी भी कहा जाता है यह सांजिता डिल अप करने की सबसे अच्छा बिधी है इसमें दो अभियासों के मद्य रिकॉबरी अले की जो छती पूर्टी होता है इसके दोरान अभियास करने के दोरान जो हार्ट रेट होता है हिदे गती 180 मिनट पहुच जाता है और 180 मिनट पहुचते ही इसमें कुछ समय तक क्रिया कलाब किया जाता है फिर कुछ समय तक आराम करके पुना क्रिया कलाब आराम किया जाता है यानि कि हिर्य गती 180 प्रतिमिनर पहुंचते ही अधुरी छती पूर्ती के अधार पर जब हिर्य गती पुर्णा 120-140 प्रतिमिनर पहुंच जाता है तो तुरंत अभ्याद सुरू कर दिया जाता है कोशन नमबर नाइन है उलम्पिक में होकी कब सामिल किया गया तो दोस्तों उलम्पिक में होकी को 1908 लंदन उलम्पिक में सामिल किया गया इसमें छे टीमों ने भाग लिया था बिटेन बिजेता रहा था मेला होकी को उलम्पिक में परधम बार मास्को उलम्पिक में सामिल किया गया था और भारत ने उलम्पिक में हाकी में उलम्पिक में कब सामिल हुआ था दोस्तों भारत तो 28 एमस्ट्रोडम हलन उलम्पिक में तब वहां पे जैपाल सिंग भारत की तरफ से कप्तानी कर रहे थे और भारत पहला ही स्वड़ पदक प् तक लागातार जिसमें 20 में 1960 में रजत पदक जीता है ठीक है तो 800 एक रजत हो गया एंड जो चार कासे पदक है 1968, 1972, 2020 टोक्यो ओलम्पी का 24 पेरीज में चार कासे पदक जीते हुए हैं कोशन नमबर 10 है, ACI खेलों में हांकी कब सामिल की गई तो आपने देखा कि 1908 में और महिलाओं का 1980 में और भारत ने 1928 में भाग लिया और ACI खेलों में हांकी को कब सामिल किया गया तो दोस्तों में जबाब दे दे दिया होगा, 1958 टोक्यो जापान में, ठीक है, ACI खेलों को हांकी में 1908 टोक्यो जापान में सामिल किया गया है जिसमें भारत खोहराकर पाकिस्तान बिजता रहा था, याद रखेगा, जबकि महिला हांकी को एसे आई खेलों में 1982 नए दिल्ली खेल में सामिल किया गया था जिसमें दच्छी कुरिया कोहरागर भारत की जैता बना था कोशन नमर 11 है एक विक्रिती दुसरी विक्रिती के विकास का कारण होती है अतों नाकने यानि गूटने का जुड़ना का कारण होता है दोस्तों नाकने जिसे हम जेनु वलगम भी कहते हैं जो घुटने जुड़ जाता है आपस में उसे नाकने कहते हैं एक होता है बावले जिसे जेनु वरम कहते हैं जिसमें घुटना बारक के तरफ निकाल जाता है जिसमें धनुसा का टांगे भी कहते हैं तो यह आपका नाकने जिसे हम गेनू वलकम भी काते हैं एक घुटना आपस में जुड़ जाता है तो यह अकसर फ्लाइट फूट के चप्टा पाउंक के जिसे हम प्ले पायनस भी पुला जाता है के कारवर्ख होता है कोशन नमर 12 है मानस्पेस्ई के टीस्व में कितने परसेंट पाया जाता है कोशन नमर 13 है जब मानस्पेस्ई कमजूर, छोटी और सकती में कम हो जाती है तो उसे हम कहते हैं वेल मसल्स बिकम वीक, स्मॉल एं लोज स्ट्रेंद एजेट कॉल्ड तो दोस्तों मैं आपको हर वीडियो में बताई हूँ कि जब नियमित यायाम के करण मांस्पेसियों में ताकत में ब्रिदी होती है आकार में ब्रिदी होती है तो उसे हम हाईपर ट्रॉफी कहते हैं लेकिन इसके बिरपिस जब यायाम के अभाव के करण या किसी अर्वान सिक्ता के करण मांस्पेसियों चोटी और सक्ती में कम होती है तो उसे हम आट्रॉफी या डिस्ट्रॉफी कहते हैं यहां पर और प्रॉफी आपका राइडर्स रहोगा कोश्चन नंबर 14 है मालीस का सरी पर क्या प्रभाव पड़ता है तो दोस्तों मालीस का जो मालीस होता है इसे सरी पर कई प्रकार के लाब होते हैं जैसे मालीस के दौरान मस्तिष्क में एंडॉर्फिन नामक करासायन इस्त सभी भाग उपर पड़ता है तो यहां पर तंत्र पर रखत पर संचर तंत्र यहां पर आल आफ दे अब उपर सभी राइड इंसर हो जाएगा कोसे नमबर 15 है त्राटक होता है तो दोस्तों त्राटक जो है हमारा सट कम सुधी क्रिया जिसमें नेटी दूती नौली वस्ती त्राटक कपालवाती छे क्रिया होती है इसमें इसके अंतर आता है तो त्राटक जो है एकागरता के लिए होता है आप सबको पता है फार यानि कि जब साधक किसी वस्तु पर अपनी दृष्टी और मन को बाधता है तो वह क्रिया त्राटक कहलाती है और इस सदों में कहा जाएं त्राटक का संब्द जो है एक आगरता यानि कॉंसंट्रेशन के होता है कि कोशन निमर्शोल है इनमें से क्या सारी सिच्छा की स्विधाओं के इस तर की आवसकता का निधारत करता है तो दो तो किसी भी चीज की आवसकता का कारेक्रम की क्या आवसकता है और निधारत करता है कारेक्रम की आवसकता प्रोग्रामी रिक्व पर लूब होता है कि कोश्चन नंबर 17 है कि सरी के द्वारा सरी के लिए की गई क्रिया सारी सिच्छा होती है यह परिवासा किस ने दी है तो दोस्तों इस परिवासा को फेमस परिवासा है आपने सही अंसर दे दिया होगा यह परिवासा है जे भी थामस का कोश्चन नंबर 18 है निनए से किस खेल में खेलते समें कोई टाइम आउट नहीं दिया जाता है इन वेचें आपधा फल्लिविवन इस наж विल और प्लेइंग तो दोस्तों खेलते समें कोई भी टाइम आउट किसमें नहीं दिया जाता है फुट जिकि बास्केटबाल में पर्टेक पारी में एक टाइम आउट एक मिनिट का दिया जाता है कोशन निम्बर 19 है जर्मन खेल का नाम बताए जिस पर आधनिक बास्केटबाल अधरित है तो दोस्तों आप सब को पता है वह है आपका खेल कॉर्फ बॉल जो है कोर्फ बासर पतम 1896 में अगस्त हर्मन द्वारा लाया गया था कोशन नमबर 20 है इस्टेडियम जो इरविन एमफीथियेटर के नाम से जाना जाता है इस कोशन का एंसर भी आपने सही दे लिया होगा कई बार दोराया गया कोशन है यह राष्टिये इस्टेडियम दिल् जो इर्विन एमफितियर के नाम से जाना जाता है राष्टिये स्टेडियम की इस्थापना 1933 में किया गया था जिसका अब नया नाम मेजर ध्यानचन स्टेडियम हो गया है याद रखेगा मेजर ध्यानचन स्टेडियम कोशन नमर 21 है माइकल फरेरा का नाम किस खेल से जुड़ा है दोस्तो आप सब को पता है की माइकल फरेरा का नाम जो है वो बिल्योर्ड स्टेड से जुड़ा हुआ है कोशन नमर 22 है राष्टिय महिला खेल उस्थो किस वर्स प्रणार्म किया गया था इन विचियर वाज नेशनल वूमिन स्पूर्स फेस्टिवल स्टॉर्टेट तो दोस्तो राष्टी महिला खेल उस्सो जो है 1975 से स्टार्ट है कोश्चन नमबर तेज़ है रंगा स्वामी कम किस खेल में परदान किया जाता है तो आप सबको पता है दोस्तो रंगा स्वामी कम पूरुस हांकी में परदान किया जाता है जबकि लेडी रतन टाटा कम महिला हांकी में परदान किया जाता है कोश्चन नमबर चोबीस है क्यू सब्द किस खेल से समधित है दोस्तों दो चीज़ों में आप हमेशा कंफिर होते हैं Q और कैडी Q सब्द बिलियोर से समधित है Q सब्द बिलियोर से समधित है जबकि कैडी गोर्व से समधित है Qoation No.25 है Doping pressure के लिए किसका नमूना लिया जाता है What sample is taken for doping test Doping pressure के लिए urine और रख्त दोनों का परिचर लिया जाता है A और T दोनों सही है पहले तो urine का परिचर लिया जाता है जब उससे कोई satisfaction नहीं मिलता है तो रख्त का परिचर लिया जाता है यह परिचर जो है World Anti-Doping Agency World Anti-Doping Agency WADA के द्वारा मान्ता प्रत प्रयोग सालों में करा जाता है Question No.26 है कैदी सब्द कि स्केल से समधित है अभी जश्ट में बताए क्यू सब्द बिलियार से समधित है और कैदी सब्द गोल्ब से समधित है Question No.27 है किस भारतिये ने प्रथम Grand Islam के उपादी जीती है Which Indian owned the first Grand Islam title तो दोस्तों सबसे पहले Grand Islam टेनिस में जीता हुआ है ओ है महेस भूपती कौन है महेस भूपती ऐसे भारतिये हैं जिन्होंने भारत के लिए प्रथम Grand Islam जीता महेस भूपती ने 1997 में रीका हिराकी के साथ मिसरत यूगल प्रतियुक्ता में फ्रेंच ओपन का खिताब जीता था Question No.28 है जब स्वास लिया जाता है तो वायू में आक्सिजन की मादरा 21% होती है तो स्वास छोड़ने पर निकाले गए वायू की में आक्सिजन की मादरा कीतनी होती है तो दोस्तों जैसे की हमारे समानने वायू में जो है आक्सिजन की 21% करबन डैक्साइट की 0.03% एन अर्ट्रोजन की 78% होती है यह सभी जितना वायू में उतना ही परसेंटेज में हमारे अंदर जाती है इंस्पाइरेशन में और जब हम एक्सिजन करते हैं स्वास को बाहर चोड़ते हैं तो 21% आक्सिजन जाता है उसका 4% ही यूज होता है तो वहाँ पे 16% आपका बाहर आ जाता है और 4-5% आपका आट्रोजन जो है 78% बाहर होता है वहाई मंदल में और 78% अंदर जाता है और बाहर भी 78% आ जाता है कोई उसका यूज नहीं होता पोसिण नबर 19 है सोलियस मानस पेसी कहा हैं सित है ऒरी देसोलियस मजल्स लो के टइएग तो दोस्टों सोलियस मानस पेसी जो है पा ये निचले भाग में सित होता है तहने वाले विविद कारियों में सहायक होती है कोशन नमबर तीस है अटेक लाइन किस से समधित है अटेक लाइन इज रिलेटेड टू तो दोस्तो अटेक लाइन आप सबको पता है वो है आपका बॉली बॉल से समधित कोशन नमबर एक तीस है फिट और स्वस्त रहने के लिए क्या आवस्तेक है वाट इस इंपोर्टेंट टू इस्टे फिट एंड हेल्दी दोस्तो क्या आवस्तेक है एपटेट्यूर की बिहावियर की लाइफिस्टाइल की दिन चरिया तो दोस्तो यहां पे आपका जो रूट आपके जो संपन किया जाए और अपात काल के लिए अधिक उड्या ही बसी रहे उसी हम कहते हैं फिटनेस तो फिट और स्वस्त रहने के लिए आपका बीन चरिया देली रूटीन कैसी है वह आपका अच्छा होना चाहिए और डेली रूटीन यहां पे नहीं दिया रहेगा ऐस्त हो जाएगा लेकिन यहां पर डेली रूटीन आपका अच्छा करती दिन किस ऑंब्र कुषेषऑ 32 है खेल कूद में चोड कैसे लगती है तो दोस्तो खेल कुद में चोड जो है प्रयाप्प्रसिच्छर का अभाव होता है, तकनीक और उपकरर के अभाव होता है, तो भी होता है, जानकार की कमी है, और लापरवाही है, तो यहाँ पे तो नहीं है, दोस्तों, यहाँ आपर यापत है, ठीक है, यहाँ पे और आपका देख लिजिएगा, ठीक है, आपर यापत, तो यहाँ पे आल आप दे एबग उप्रोप्ष भी आपका राइट एजर होगा जैसे कि चूट आपका वारम अपना करने से भी आपका होता है सही धंग से वारम अपना करने से जपरन होती है जिसे चूट लग जाती है कोस्ट नबर तैंटिस है सारविक सिच्छा की जगरत है जो कि दो जैसे कि आप आप जानते हैं सारे सिच्छा मेंन्धूर्फ हैं मनुसानव चाहस करता है South विकास के लिए उपर सभी के लिए सच्छां की जुरत हैं इसे प्रिछ व्लप्मेंट मेंटल इमोशोनल ग 주세요 से किषि precio नूम्पीक फाइनल में 4 अस्थान पडाज किया था दोस्तो जैसा किरंब यहाँचे मिधि फाइनल में 2 तीन लाई थे थे कौन थे वो जैसे कि मिलखा सिंह नएंटीज राम सिंह भी इसाrio के और वाले संब प्लाब इसार महां में श्यूद्धा स्टेंक क्या था मिल्क का सिंह इसे फ्राइंग सिंह कहा जाता है और मिल्का सिंग स्रि राम स is pages functions ने उलंपिक खेलों में र fum़ेभिन ट्रेख और चेटरी खेलों में फालज की क्वालिफाई किया था लेकिन सबसे अधिक बार मांका ट्रॉफी जीता है तो दोस्तों आपको पता है जो मांका ट्रॉफी है और प्रतेक्वास सर्सेस्ट पिछले एक साल में अंतर विस्व विद्याले को दिया जाता है जिसे 15 लाग धनरासी दिया जाता है मांका ट्रॉफी की सुरुबात उनिस सब्सक्राइब का सबसे पुराना राष्टी ये खेल पुरस्कार है इसमें 15 लाग धनरासी दिया जाता है पर्थम विजयता बांबे अब तक में सबसे ज़्यादा गुरु नानक देग विस्व विद्याले अमरिस्तर पंजाब यह सबसे ज़्यादा बार मांका ट्रॉफी जीता हुआ है दो जाटेश तक में कुल 24 बार जीत चुका है याद रखेगा तो यह था आज की सेशन का 35 कोचन आई होप कि आपको सभी कोचन समझ में आये होंगे और जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और जादे जादे वीडियो को सेयर भी कीजिए जिसे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो प्र